हालो दोस्ट आज मैं पताने वाला हूँ एक नई वेकंसी के वारे में जो है आन्द प्रदेश महेश कॉपलेटिव अर्बन बैंक लिम्टेंड में जो भी कैनिडेट सीय है सीय में है सीय से और एंबीय कंप्लेट कर चुके हैं उनके लिए अच्छी खवर है इस बैंक में डि डिप्टी मैनेजर असिस्टन मैनेजर की तो जो भी कैनिडेट इस फॉर्म को भरना चाते हैं इस वीडियो का अंतक देखे ताकि आपको फुल डिटेल मिल सके और जो भी इस चैनल पर नहे हो इस चैनल को लाइक करें और बेल आइकन को दवाना न भूले तो चलिए वीडि जैनल मैनेजर असिस्टन जैनल मैनेजर सिनियर मैनेजर मैनेजर चार्टेड अकाउंटेट कंपनी सेकरेटरी एंड चीफ रिस्क ऑफीसर की पोस्ट आई है डेट की बात करें तो जब से यह नोटिफिकेशन इसू हुआ है 6 सितंबर को उससे 15 दिन के अंदर में आपको एह फॉर्म को अप्लाइ कर दना है यानि लास्ट डेट जो आपका है 24 सितंबर है जो आप इस वेब साइट पे www.apmahesbank.com पर आप जाकर विजिट करके ऑनलाइ कर सकते हैं पे पैकेज की बात करें तो आपका जो पैकेज दिया जाएगा आपके क्वालिफिकेशन और एक्स्प्रियेंस बेस्ट पे दिया जाएगा बात करते हैं फर्स्ट पोजिशन की जो है जेनरल मेनेजर जिसमें नमबर पोस्ट की बात करें तो 3 है जिसमें जो आप का job description होगा business development का operation का और investment का होगा education qualification की बात करें तो आप graduate post graduate in any subject candidate with MBA CFA ICWA CA CS and CAIIB will be given preference आपको मिलेगा अगर ASAP degree आपके पास है तो आपको preference मिलेगा age की बात करें तो आपका जो होना चाहिए 53 years से कम होना चाहिए experience की बात करें तो आपका जो working होना चाहिए currently आप bank पे काम कर रहे हैं और आप a scale six के post पे काम कर रहे होंगे और minimum आपका जो experience होना चाहिए वो three year का experience होना चाहिए maximum जितना हो सके second post की बात करें डिप्टी manager की जिसमें number of position की बात करें तो seven है जो काम कर रहा हो currently finance account treasury credit information and technology investment law planning and development human resources vigilance and marketing में educational qualification की बात करें तो आप होना चाहिए और candidate जो भी MBA CFA ICWA CACS CAIIB will be given preference अगर है तो आपको preference दिया जाएगा एज की बात करें तो आपका जो एज होना चाहिए 50 years से काम होना चाहिए experience की बात करें तो मिनमा आपका three year का experience होना चाहिए a scale five के पोस्ट पर थर्ड पोस्ट की बात करें तो system general manager है जिसमें number of position की बात करें तो 17 है जिसमें आपका job profile होना चाहिए finance and accounts treasury credit state information and technology law recovery marketing sales planning development audit and infection human resources educational qualification की बात करें तो आप graduate post graduate होने चाहिए कोई भी stream में और उन candidate को preference दिया जाएगा जो MBA, CFA, ICWA, CA, CS, CAIV रहेगा तो उनको preference दिया जाएगा age की बात करें तो 50 years से कम होना चाहिए experience की बात करें तो आपका minimum three year का experience होना चाहिए a scale four और five के post पर नेक्स पोस्ट के बात करें तो senior manager है hod जिसमें number पोस्ट के बात करें तो 34 है वह भी आपका finance account, treasury, credit, insurance, state information, technology में होना चाहिए hql qualification बात करें तो इसमें भी same है यानि आपको graduate और post graduate होना चाहिए प्लस आपको preference दिया जाएगा MBA, CFA, ICWA, CACS, CAIIV अगर आप pass out है तो अच्छा opportunity है आपके पास age की बात करें तो below आपका 45 years होना चाहिए experience की बात करें तो minimum आपका 3 years का experience होना चाहिए और आप currently bank में a scale 3 पर आप काम कर रहे होगे नेक्ट पोस्ट की बात करें तो manager and branch manager का post है जिसमें number and positioning की बात करें तो 41 है यह भी आपका same है finance account, treasury, credit, insurance, state information, education, educational qualification की बात करें तो कोई भी graduate इसे apply कर सकता है और preference दिया जाएगा अगर आपके पास CAIV का अगर degree है यह diploma है तो आपको advantage दिया जाएगा age की बात करें तो 45 साल से कम होना चाहिए experience की बात करें तो at least आपका 3 years का experience होना चाहिए कोई भी branch commercial urban cooperative bank में और आप a scale 3rd और 2nd पर कारेड़त होना चाहिए next post की बात की बात की बात करें तो 5 है educational qualification आपका charter accounted complete होना चाहिए candidate with passing CA inter are also eligible यानि जो CA inter complete हो भी इस form को भनने के लिए eligible है age की बात करें तो minimum आपका 45 years से कम होना चाहिए experience की बात करें तो minimum आपका 3 year का experience होना चाहिए और भी banking sector में होना चाहिए next post है company secretary का जिसे बात करें तो 1 है educational qualification भी बात करें तो जो भी candidate CS complete है और additional में आपका LLB होगा तो आपको advantage दिया जाएगा age की बात करें तो below 45 years होना चाहिए experience की बात करें तो candidates should have 3 year experience as company secretary in corporate governance and compliance of all roles next post की बात करें तो chief risk officer की है जिसमें आपका number of post only one है educational qualification की बात करें तो आप graduate with professional certification in financial risk management from global association of risk professional और professional risk management certification from PRMIA institute से pass out होना चाहिए और candidate with CACFA CMA will be given preference अगर आप CACFA CMA भी है तो आप इस form को eligible है form भरने के लिए age की बात करें तो आपका age 45 साल से नीचे होना चाहिए experience की बात करें तो आपका 5 year का experience होना चाहिए corporate credit and risk management में तो जो भी candidate इस form को भरना चाहते हैं तो इस notification को एक बार सही से readout कर लिजेगा मैं इस notification को description box में ढाल दूँगा आप वहां से download कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो करें share करें और subscribe करें और bell icon को दवाना ना भूले ताकि आपको jobs related वीडियो मिलती रहें जैहें झाल झाल आपको जिए वीडियो जा है दो इस वे झाल झाल प्रूले बिताव पर हमारे वीडियो वीडियो जैहें